पिछली साल पूरी दुनिया पर भयांकर मुसीबत आई हमारे देश ने भी बड़ी मुश्किलें उठाई इस तकलीफ ने गरीबों को सबसे ज्यादा जब जोर दिया काम चूटा, रोजी चूटी, उनकी उमीदों को तोड़ दिया बेहिसाब, बेसहारा लोग अपने घरों की ओर चलने पर मजबूर हो गए जिस शहर ने दीथी शरण, उसी कर्म भूमी से दूर हो गए बढ़ती बेरोजगारी अस्पतालों पर बढ़ते दबाव और नई जरूरतों के बीच Hyundai Motor India Foundation ने एक अनोखी पहल की, सक्षम सक्षम एक अनूठी कोशिश है, जिसके तहट देश के कई हिस्सों में जरूरत मंदों को अस्पतालों में काम करने की ट्रेनिंग दी जा रही है अनेग बहादुर लोग इस बेमिसाल पहल के साथ जोड़ने लगे ये औरों को भी जोड़कर सक्षम बनाने लगे शुरू-शुरू में इनके परिवार वाले इस फैसले से सहमत नहीं थे उनके मन में था संकोच, अंगिनत सवाब पर ये लोग भी कमाल थे, जिनोंने हार मानने से इंकार कर दिया खाली नहीं बैठेंगे ये खुद से करार कर लिया युन्ड़ई के संस्थानों में ये सब बहतरीन कौशल इवं प्रशिक्षन पा रहे हैं सहिमाइनों में सक्षम होकर देश भर के अस्पतालों को सशक्त बना रहे हैं जिन्हें पहले इनकी फिक्र थी आज उन्हें इन पर फक्र है अब ये लोक सक्षम हैं अपनी जिंदगी के हालात बदलने में ये सक्षम है दूसरों के खयालात बदलने में, अपने मजबूत इरादों से औरों के जजबात बदलने में, इन बदलते जजबात से समाज बदलने में, ये सक्षम है समाज का आज बदलने में, अपने आने वाले कल का निर्मान करने में, अब ये सक्षम है भारत को और महान क करने में